गुरुवा को शहर राम नाम की गुन्ज से गुन्जाय मान रहा एक और जहां आम जन्दा भगवान राम की भक्ति में लीन दिखाई दी तो वहीं दूसरी और शहर के सेलिब्रिटी मेकप आर्टिस्ट मेगा कपूर भगवान हनुमान के दस फुट के भावली स्वरूप को आ आकर्शक रूप से तयार करती हुई दिखी पेश है एक छलक नाकपर शहर के पोदारिश्वर राम मंदिर से निकाली गई शोभायात्रा में विशेश आकर्शन का कींदर रहा दस फुट के बहु बली हनुमान जी जिससे देखने लोग दूर दरा से इस रैली में शामिल हो आए थे आपको बता दे कि इस बाहु बली हनुमान का निर्मान बाहु बली इवेंट एवं मेगा कपूर आमिसर द्वारा तयार किया गया आपको बता दे कि मेगा कपूर हमारे विधर्ब की एक मात्र माइथोलोजी मेक अप आर्टिस्ट में विशारत है जिन्होंने इससे जै हनुमान के जै खोश लगाते हुई निजराए कोरोना के चलते तीन साल के लंबे इंतजार के बाद इस साल श्री राम जनमोचो के मौके पर श्री पोदारिश्वर राम मंदिर से इस भव्वे शुभायात्रा का आगमन हुआ था इस मौके पर राम भक्तों का उत्सहा द प्राउड फील हो रहा है कि कल हमने बहुत ही ब्यूटिफुल सा मेकप दिया था बागू बली घनुमान जी का जो भी पोदारिश्वर मंदिर में यहां से रेडियो के गया थे उनके उपर अमने देता माइथोलोजी में बहुत सादा डिफिकल्ट होता है क्योंकि हर मेकप क महालक्षणी माजगदंबा पोड़ापुर्की महालक्षणी कुछने मांड़ा मायलममा मातंगी महाकाली रुद्रयोतार में माकार भैरवी माजगदंबा इस तरह से कम से कम 12-13 माताओं को हमने श्रिंगार दिया हुआ है और उसके साथ साथ हमने श्रीकिष्न बगवांशे रामचंदर को भी मेकप दिया हुआ है और यह पहला मौका था कि मुझे माइठोलोजी मेकप में हन्मान जी को रेडी करना था जिन्हें आपने रेडी किया था उनका नाम है सचीन जैंसर यह बाहु बनी के ओनर है इसका ड्रेस बहुत शांदार हमने बनाया था बाहर से और अच्छे तरीके से उन्होंने रामनामी के जलूस था उसमें एंक्रिली यह एक अपने आमें बहुत हिस्ट्री होई है कि 10 फुट के हनुमान जी जो हमने बनाते विज़े थे वो रामनामी के जलूस में आक्रिशन का केंड़ था इंबिसे न्यूस के लिए रुपापंडित ByråReport